सहारा कमपनी में लाखों लोगों ने अपनी सारी जमापूजी केवल इस आस में लगा दी थी कि उनका भविश्य एक दिल अच्छा हो जाएगा लेकिन सहारा निवेशकों को क्या पता था कि सहारा के मालीक सुपरत्रोय निवेशकों को धोका दे जाएगी आज भी सहारा में ना जाने कितने गरीबों का पैसा फसा हुआ है और इन गरीम निवेशकों की आस है और इंतजार है तो बस उस दिन का जब सहारा कमपनी इन्हें इनका पैसा लोटाएगी इसी कड़ी में सहारा निवेशकों के लिए कुछ राहत भरी खबर आई है जिसमें सुप्रीम कोट ने सहारा ग्रूप में अपनी जमा पूजी फसने से परेशान जमा करताओं को बड़ी राहत दी है देश की सबसे बड़ी अदालत ने केंदर सरकार की उस अरजी को मनजूरी दे दी है जिसमें सहारा समू के जमा करताओं को भुकतान करने के लिए सेवी के पास सहारा समू की तरफ से जमा कराई गई रकम में से 5000 करोड रुपे निकालने की इजाज़त मांगी गई थी जस्टिस, M.R. शा और सीटी रवी कुमार की बेंच ने कहा कि इस रकम का इस्तमाल उन लोगों को भुकतान करने के लिए किया जाए जिनने सहारा ग्रूप की कमपनियों ने ठगा है इसके साथ भी कोट ने यह आदेश भी दिया कि जमा करताओं को भुकतान की प्रक्रिया सुप्रीम कोट के पूर्व जज, जस्टिस और सुभाश रेड़ी की निगरानी में पूरी की जाएगी आपको बता दे कि केंडरी ग्रह मंत्री अमिशा के हस्तक शेप के बाद यह मामला सुप्रीम कोट में रखा गया इससे जुड़े अब तक 1,22 दावो को डिजिटाइस किया है मंत्राले ने कोट से कहा था कि 5,000 करोड रुपे दिये जाएं ताकि लोगों का पैसा वापस किया जा सके ग्रह मंत्राले ने सुप्रीम कोट के फैसले को एतिहासिक करार देते हुए कहा कि इससे सहारा समुक की 4 सहकारी समीतियों के हजारों निवेशकों का पैसा वापस मिल पाएगा दरसल मंत्राले की तरफ से जारी विज्यपती में कहा गया था कि सहकारिता मंत्राले की याचिका पर सुप्रीम कोट ने सहारा से भी रिफंड अकाउंट में से कहा था कि उसे निवेशकों के पैसा लोटाने के लिए से भी सहारा एसक्रो अकाउंट में से पैसे निकालने की इजाज़त दी जाए सुप्रीम कोट ने साल 2012 में सहारा गूर्प की दो कमपनिया सहारा इंडियन रियल एस्ट्रेट कॉर्परेशन लिमिटेड और सहारा हाउसिंग इंडिया कॉर्परेशन लिमिटेड को निवेशको के पैसे लोटाने का आदेश दिया था इसी के बाद सहारा समू की तरफ से दी गई रकम को सुरक्षित रखने और सही ढंक से निवेशकों को भुकतान करने के लिए से भी सहारा एस्क्रो अकाउंट खोला गया था इसके अलावा सहारा समू ने इस खाते में 24,000 करोड रुपे की रकम जमा कराई है लेकिन जमा करताओं की सही पहचान ना हो पाने की वज़े से भुकतान में अर्चने आती रही है सुप्रीम कोट ने इसी रकम में से 5,000 करोड रुपे निकाल कर जमागरताओं को भुखतान करने की इजाज़त अपकेंदर सरकार को दी है पिनाग पाणी महोंतानी नामक शक्स की जनीत याचिका पर सुनवाई के सिलसले में मांगी थी महोंती ने अपनी आचिका में मांग की है कि सहारा ग्रूप की क्रेडिट फर्म्स और चिटफंड कमपनियों में निवेश करने वाले लोगों को उनके पैसे का भुखतान किया जाए हलाकि पाँच हजार करोड रुपे निकाल कर जमा करताओं को भुखतान करने की इजाज़त देने के बाद भी लागों लोग अभी भी इस आशा में है कि उनके पैसे उनको कम मिलेंगी और कैसे मिलेंगी सहारा से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप बने रहे दर फ्रीडम न्यूस के साथ